आज जो मैं आप सबसे वीडियो शेयर करने वाली हूँ, उस रेसिपी का नाम है चिकन अंगारा। जी हाँ, ये प्रेजेंटेबल होने के साथ साथ खाने में बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त लगता है और जो इसका मैं स्मोकी फ्लेवर दूंगी वो खाने में चार चांद लगा देगा। मैं बहुत ही आसान और सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ इस रेसिपी को बताना सिखाऊंगी, जो कि आप आराम से घर में बना सकते हैं और आप यकीन नहीं करेंगे खाने के बाद कि ये इतनी ज़्यादा टेस्टी हो सकती है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने कुछ ले लिए हैं खड़े मसाले जिन्हें हमें ड्राई रोस्ट करना है। सबसे पहले यहाँ पे मैंने लौंग ले लिया है तीन से चार, दो टेबल स्पून मैंने यहाँ पे ले लिया है साबुत धनिया, उसके साथ ही कुछ काली मिर्च ले ली है, दो मैंने ले ली है इसमें छोटी इलायची, एक टीस्पून मैंने ले लिया है ज़ीरा, इसके साथ ही ले लिया है मैंने एक टुकड़ा दालचीनी का, इसके साथ ही दो सूखी लाल मिर्च मैंने ले ली है। इन सबको हमें कर लेना है अच्छे से ड्राई रोस्ट। तो खुशबू आने तक लो मीडियम फ्लेम पे हम इसे ड्राई रोस्ट कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे पैन ले लिया है। तो एक एक करके हमें सारे सूखे मसाले को इसमें डाल लेना है, यानी जो खड़े मसाले हैं उन सबको हम डाल लेंगे एक एक करके और सबको हमें कर लेना है अच्छे से ड्राई रोस्ट। याद रखिए हमें इसे जलाना नहीं है, बस थोड़ा सा ड्राई करना है ताकि एक अच्छी सी हल्की खुशबू आ जाए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हम सबको अच्छे से चला रहे हैं, कंटिन्यूसली इसको चलाते रहें और फ्लेम को आपको रखना है लो। तो जब ये हो जाए उसके बाद गैस की फ्लेम को ऑफ करके थोड़ा सा ठंडा हो जाने दें और इसके बाद हम इसे ग्राइंडर में डाल के दरदरा पीस लेंगे। आप चाहें तो फाइन पाउडर भी इसका बना सकते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। यहाँ पे मैंने फ्राई किया हुआ है प्याज को, आप देख सकते हैं ये गोल्डन ब्राउन हो गया है। इसका हम एक पेस्ट बना लेना है। इसके साथ ही मैंने यहाँ पे ले लिया है काजू और बादाम, पाँच से छः मैंने बादाम और पाँच से छः मैंने काजू ले लिए हैं। इन सबको हमें थोड़ा सा पानी डाल के ग्राइंड कर लेना है अच्छे से प्याज के साथ ही। तो चिकन मैंने ले लिया है यहाँ पे हाफ के जी। इसके साथ ही यहाँ पे मैंने एक कप के करीब डाल दिया है फेंटा हुआ दही। इसके साथ ही मैंने यहाँ पे दो से तीन टेबल स्पून के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। इसके साथ ही हम टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे इसमें नमक। नमक डालने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। और जो हमने ड्राई रोस्ट किया हुआ था खड़े मसाले को, आप देख सकते हैं मैंने बहुत थोड़ा दरदरा ही पीसा है, उनको भी मैंने डाल लिया। इसके साथ ही जो हमारा प्याज और काजू बादाम का जो पेस्ट था, मैंने यहाँ पे पानी डाल के अच्छे से पेस्ट बना लिया है। इन सबको भी हमें सारे को अच्छे से इसमें डाल लेना है। आप ध्यान से वीडियो को देखते रहें, इसको एंड तक मिस ना करें, क्योंकि कुछ भी चीज़ें मिस होंगी तो स्वाद उतना बेहतर नहीं आएगा। तो आप देख सकते हैं मैंने सबको मिला लिया। अब इसके बाद मैं डाल रही हूँ यहाँ पे फूड कलर, लिक्विड फॉर्म में है, आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप डाल सकते हैं, पर ये टोटली ऑप्शनल है। अगर आप डालना चाहें तो डालें, नहीं डालना चाहते हैं तो स्किप कर दें, पर इससे कलर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो मैंने सबको कर लिया है मिक्स। अब इसके ऊपर हम डालेंगे स्लाइस किया हुआ टमाटर। तो मैं यहाँ पे हाफ टमाटर यूज़ कर रही हूँ।
इन सबको ऐसे रख के हमें कर लेना है मैरिनेट। कम से कम मैरिनेशन एक घंटे का होना चाहिए, आप चाहें तो इसे ओवरनाइट भी रख सकते हैं। तो अब हम प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं। तो हमारा चिकन है मैरिनेट हो गया है। जिस ऑयल में मैंने प्याज को तला था मैं वही ऑयल यूज़ कर रही हूँ। आप देख सकते हैं हाफ कप के करीब है, उन सबको मैंने डाल लिया। इसके बाद जब तेल हमारा गर्म हो जाएगा तो सारे चिकन जो हैं हमारे मैरिनेट हो गए, उन सबको हमें आराम से सारे डाल देने हैं कढ़ाई में एक एक करके। तो आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे सारे चिकन के पीसेस को डाल दे रही हूँ। अब इन सबको आपको कर लेना है अच्छे से मिक्स। तो फ्लेम को आपको मीडियम रखना है, अच्छे से मिक्स कर लें। जब एक उबाल आ जाए तो इसे हम कर देंगे, ढक देंगे और बीच-बीच में चलाते रहना है। पाँच से दस मिनट इसे अच्छे से पकने दें। पाँच से दस मिनट के बाद आप देखेंगे कि चिकन के पीसेस आधे से ज़्यादा पक चुके हैं, पर हमें इसे थोड़ा देर और पकाना है जब तक कि हमारा ऑयल जो है वो सेपरेट नहीं हो जाता। तो ये देखिए ऑयल बिल्कुल अच्छे से रिलीज़ हो गया है चिकन में और हमारे पीसेस भी पक चुके हैं। अब इस स्टेज में हमें डालना है एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट यानी कि गरम मसाला। ये होममेड गरम मसाला है, जो हमने खड़े मसाले बनाए थे तो उसमें सारे गरम मसाले नहीं थे, तो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ गरम मसाला। इन सबको अच्छे से मिक्स करें और गैस की फ्लेम को आप कर दें ऑफ। आप कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, मैंने ज़रा भी पानी का यूज़ नहीं किया। जो हम ग्रेवी थी, जो मैरिनेशन था, उसी में हमारा चिकन अच्छे से पक चुका है। इस स्टेज पे हम कर लेंगे इसे शिफ्ट, जिसे जिस भी प्लेट में या बाउल में आपको प्रेजेंट करना है उसमें हम डाल देंगे एक फॉयल की कटोरी बना के। उसके साथ ही इसमें हमें डाल देना है कोयला। अच्छे से कोयले को गैस पे गरम कर दे ताकि जो स्मोकी फ्लेवर है वो निकल सके। तो अब इसमें हमें डालना है देसी घी। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे ही ये धुआं निकलने लगे आपको ढक देना है इसे तीन से चार या मैक्सिमम पाँच मिनट के लिए। तो ये देखिए मैंने ढक दिया और जो भी स्मोकी फ्लेवर है वो बिल्कुल चिकन के पीसेस और ग्रेवी में अच्छे से घुल जाएगा। तो पाँच मिनट के बाद जब आप इसे खोलेंगे तो आप देखेंगे कि आपका चिकन अंगारा बन के बिल्कुल रेडी है। तो आप ये देखिए, अगर आप किसी के सामने प्रेजेंट करेंगे तो वो खुशी हो जाएगा और ये खाने में यकीन मानिए कि बहुत ही ज़बरदस्त लगेगा। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें इस बार।